Hi everyone, welcome back to women circle. आज मैं बात करने वाली हूँ कि ओवरी को मजबूत कैसे बनाएं, क्योंकि अगर ओवरी कमज़ोर होगी तो एग अच्छी क्वालिटी का नहीं बनेगा, ना ही ओवुलेशन सही टाइम से होगा। और अगर प्रेगनेंसी कंसीव करना है तो उसके लिए ओवरी का मजबूत होना, सही होना बहुत ज़रूरी है। उसकी सारी लेयर्स का सही होना बहुत ज़रूरी है, जिस वजह से एग जो है वो अच्छी क्वालिटी के बने, ओवुलेशन भी सही टाइम से हो, पीरियड सही टाइम पे आए, जिस वजह से आप आसानी से प्रेग्नेंट हो पाएँ। अब ओवरीज़ के कमज़ोर होने के दो तीन कारण हो सकते हैं। उसमें सबसे पहला कारण है हार्मोन इम्बैलेंस। अगर हार्मोन बैलेंस नहीं है, उसमें कई तरह के दो तीन हार्मोन हैं, जैसे कि थायराइड हार्मोन है या एस्ट्रोजन हार्मोन है या प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है। ये तीनों हार्मोन का लेवल अगर सही नहीं है तो कहीं ना कहीं ओवरीज़ पे असर पड़ता है और ओवरी कमज़ोर हो जाती है, उसकी लेयर जो है वो सही से काम नहीं करती है और उस वजह से ओवुलेशन सही से नहीं होता है और एग भी अच्छी क्वालिटी का नहीं बनता है, तो प्रेग्नेंट होने में परेशानी होती है और इसमें पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम हो जाती है। और जो दूसरा बहुत बड़ा कारण है वो है डाइट। आजकल की डाइट बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई है, क्योंकि आजकल ज़्यादा से ज़्यादा लोग मार्केट वाला खाना खाना पसंद करते हैं और अनजाने में वो ध्यान नहीं देते हैं, तमाम पैक्ड फूड वो खा लेते हैं, जैसे चिप्स है, बिस्किट है, तमाम स्नैक्स हैं, जिसमें वो ढेर सारा जो केमिकल है वो अपने शरीर में अब्जॉर्ब करते हैं। और उसके अलावा अगर प्रोसेस्ड फूड ले रहे हैं या बहुत ज़्यादा रेड मीट ले रही हैं तो इस तरह की कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिस वजह से ओवरीज़ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है और उस वजह से भी ओवरीज़ कमज़ोर हो जाती है, सही से काम नहीं कर पाती है। और उसके अलावा अगला है मोटापा। अगर वेट बहुत ज़्यादा गेन कर लिया है आपने तो कहीं ना कहीं आपके ओवरीज़ पे भी असर पड़ेगा, क्योंकि जब वेट बहुत ज़्यादा गेन हो जाता है तो पेट का जो नीचे वाला हिस्सा है वो भी काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है, बहुत ज़्यादा फैट वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है और जब बहुत ज़्यादा फैट इकट्ठा हो जाता है, ब्लड सर्कुलेशन वहाँ सही से नहीं हो पाता है, तो उस वजह से भी ओवरी सही से काम नहीं कर पाती है, कमज़ोर हो जाती है। उस वजह से एग की क्वालिटी डिस्टर्ब होती है, ओवुलेशन का टाइम डिस्टर्ब होता है, पीरियड डिस्टर्ब हो जाता है। तो अब ये दो तीन कारण हो गए जिस वजह से ओवरीज कमज़ोर हो जाती है। अब इसको मजबूत करने के लिए क्या कर सकते हैं, तो इसको मजबूत करने के लिए आप सबसे पहले अपने डाइट को सही कर लीजिए, यानी कि जो भी अनहेल्दी आप खा रही हैं उसको छोड़ के आप हरी साग सब्जियां, पत्तेदार सब्जियां, आप गोभी का सेवन कर सकती हैं, पत्तेदार पत्ते वाली गोभी का, पत्ता गोभी का सेवन कर सकती हैं।
और सादा खाना खाएं, बहुत ज़्यादा ऑयली आप ना खाएं, बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना ना खाएं। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि जब आप अपनी डाइट को चेंज करेंगी तो उसका रिज़ल्ट आपको तुरंत नहीं मिलेगा, उसको रिज़ल्ट उसका मिलने में लगभग एक से दो महीना जब आप कंटिन्यू करेंगी तब आपको इसका रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट होगा। इसलिए एक ही दो दिन में इसका रिज़ल्ट नहीं मिलेगा, इसलिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। और उसके अलावा आप अपना वेट मेंटेन करिए। वेट अगर बहुत ज़्यादा हो गया है तो वेट को आपको कम करना होगा, जिसकी वजह से जो वहाँ पे आ, पेट के जो नीचे वाले हिस्से में एब्डोमिनल एरिया में जो फैट इकट्ठा हो गया है वो धीरे-धीरे कम हो और, और आपकी ओवरी सही से वर्क करना शुरू कर सके। उसके अलावा आप एक्सरसाइज ज़रूर करें, वॉक ज़रूर करें और आप चिया सीड का सेवन कर सकती हैं। रात में भिगा के उसको रात में एक गिलास पानी में एक चम्मच चिया सीड भिगा और सुबह आप इसको खाली पेट चबा चबा कर खाएं। ऐसा करने से भी धीरे-धीरे आपका मोटापा भी कम होगा, डाइजेशन भी इम्प्रूव होगा और धीरे-धीरे आपकी ओवरीज भी मजबूत हो जाएगी।